तो यहाँ पे अपने पास फर्स्ट प्रॉब्लम है, the sum of solutions of the equation in the interval zero to two pi is less than. तो अपने पास यहाँ पर ये इक्वेशन दे रखी है सिक्सटीन टाइम्स साइन एक्स की power five plus cos x की पावर फाइव और is equal to दे रखा है eleven time sine x plus cos x. तो अपन क्या कर सकते हैं, एक तो है कि जो sine x plus cos x है वो वाली चीज़ जीरो हो जाए, क्योंकि अगर तुम इसको इस फॉर्म में लिखोगे, इसको इस फॉर्म में लिख सकते हैं sine x plus cos x, sine x की power four minus sine cube x cos x plus sine x का स्क्वायर कॉस एक्स का square minus sine x cos cube x and cos x की पावर फोर, इस तरीके से लिख सकते हैं। तो या तो ये जीरो हो जाए या क्या हो सकता है यहाँ पर इसकी जो वैल्यू है इलेवन बाय सिक्सटीन के इक्वल हो जाए, क्योंकि अगर तुम इस चीज़ को लेके आओगे ये कॉमन लेने के बाद अगर इसकी वैल्यू इलेवन बाय सिक्सटीन के इक्वल हो जाए तो भी अपनी कंडीशन सेटिस्फाई हो जाएगी। तो अगर अपन इसको सॉल्व करने की कोशिश करें तो ये क्या दे रखा है, अगर इन दोनों और इन दोनों को कंबाइन कर दूँ तो ये one minus two time sine x का whole square and cos x का होल स्क्वायर आएगा, और पूरे में से यहाँ पे मैं अगर माइनस का sine x cos x common ले लूँ तो एक बचेगा मेरे पास साइन स्क्वायर एक्स, इधर से इधर से मेरे पास बचेगा कॉस स्क्वायर एक्स, और एक जो चीज़ बचेगी वो मेरे पास माइनस का साइन एक्स कॉस एक्स बचेगी इस वाली क्वांटिटी से, और ये इलेवन के इक्वल आएगा। अब अगर अपन इसको सिंप्लीफाई करें तो इस क्वांटिटी को तो मैं वन लिखने वाला हूँ, तो मेरे पास क्या बचेगा sixteen one minus two times sine x का होल स्क्वायर कॉस एक्स का whole square and minus of sine x cos x. जैसे यहाँ पे वन बना है तो मल्टीप्लाई करूंगा तो ये आएगा एंड प्लस का साइन एक्स का whole square and cos x का होल स्क्वायर, ये आने वाला है इलेवन के इक्वल। यहाँ से एक कैंसिल हो जाएगा तो यहाँ पे वन माइनस साइन एक्स का whole square and cos x का होल स्क्वायर आएगा and minus of sine x cos x, और ये इसके अपने इलेवन के इक्वल दे रखा है। और अब अपन क्या करते हैं, इसको थोड़ा और फर्दर सिंप्लीफाई करने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पर अगर करें तो ये सिक्सटीन माइनस इलेवन आ जाएगा, इलेवन को इधर ले आता हूँ, माइनस सिक्सटीन साइन एक्स का whole square and cos x का whole square and minus of sixteen sine x cos x is equal to zero आ रहा है। तो सिंपली अब यहाँ पर इसको फैक्टराइज करने वाला है अपन, तो इसके फैक्टराइज करता है तो इसका जो फैक्टर्स बनेंगे वो ये बनेंगे, क्योंकि साइन एक्स कॉस एक्स में क्वाड्रेटिक है तो तुम फैक्टराइज कर सकते हो, तो दो फैक्टर यहाँ पे ये बनेंगे इस टाइप से। तो ये अपने पास दो चीजें आई, तो यहाँ से ये वाली चीज तो कभी जीरो हो नहीं सकती, ये तो तुम ध्यान से देख ही सकते हो, क्योंकि इसको मैं two time sine two x लिख सकता हूँ, और जो साइन टू एक्स है वो माइनस वन से वन के बीच में लाई करेगा, तो जो टू साइन टू एक्स है वो माइनस टू से टू के बीच में लाई करेगा, तो मतलब जीरो नहीं हो सकता, तो इसी को जीरो होना पड़ेगा। यानी यहाँ से क्या आया अपने पास, ये इधर एक साइन आएगा तो मीन्स जो साइन एक्स कॉस एक्स की जो वैल्यू है वो क्या होनी चाहिए, वन बाय फोर होनी चाहिए अपने पास, ये आया। और एक शुरू में अपने पास आया था sine x plus cos x is equal to zero. तो जीरो टू टू पाई में अपन को सॉल्यूशन बताना है और उनका सम करना है। तो जो अपने सॉल्यूशंस होंगे, तो एक तो अपना है sine x plus cos x is equal to zero और एक अपना sine two x is equal to half. तो एक्स की वैल्यूज क्या क्या हो सकती है, तो सिंपली तुम जीरो टू टू पाई में इसके सॉल्यूशन देखना, तो मैं सॉल्यूशन लिख देता हूँ। तो एक पाई बाई ट्वेल्व आएगा, एक फाइव पाई बाई ट्वेल्व आएगा, एक नाइन पाई बाई ट्वेल्व आएगा, एक थर्टीन पाई बाई ट्वेल्व आएगा, एक सेवनटीन पाई बाई ट्वेल्व आएगा और एक twenty one pi by twelve आएगा। तो इस तरीके से यहाँ पर अपने सॉल्यूशंस आएंगे जीरो टू टू पाई में। तो इस तरीके से अपन इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो फिर यहाँ पे फिर तुम चेक कर सकते हो इनमें से कौन सा ऑप्शन ट्रू होगा। तो यहाँ पे जो सम ऑफ सॉल्यूशंस अगर तुम निकालने की कोशिश करो तो डिवाइड में ट्वेल्व आ जाएगा और ऊपर ये thirty eight thirty eight and फिर यहाँ पे फोर्टी वन फिफ्टी एंड ये fifty six pi divided by twelve बन रहा है। तो ये कितना बनेगा अपने पास सिक्स और ये अपना हो गया ट्वेंटी एट और थ्री एंड फोर्टीन। सो ये कुछ three point three three something type आ रहा है, three point three three pi. तो ये ऑल मतलब इन सबसे ही लेस है, तो अपने ए बी सी डी चार ऑप्शन ट्रू हो जाएंगे। तो इस तरीके से इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो यहाँ से अपने पास पूछा है नेक्स्ट प्रॉब्लम में, if all the roots of this equations are real then the possible values of p। तो p की पॉसिबल वैल्यूज क्या होगी यहाँ पे अपन को पूछा है। तो इस इक्वेशन को मैं इस तरीके से लिखता हूँ थोड़ा, टू टाइम साइन पी की power four plus three x square minus four x sine p का होल स्क्वायर प्लस एक्स की power four minus three x cube plus two x square is equal to zero. तो मैं इसको इस तरीके से लिख सकता हूँ। अब मैं यहाँ पर इसमें क्वाड्रेटिक है तो यहाँ पे लगाता हूँ minus b plus minus under root of b square minus four and a and c, जो कि यहाँ पर प्लस टू एक्स स्क्वायर इस टाइप का आ जाएगा and divided by two times two. तो यहाँ से अगर तुम साइन स्क्वायर पी की वैल्यू निकालोगे तो तुम्हारे पास दो वैल्यूज आएगी। सॉरी फॉर this, तो यहाँ पर साइन स्क्वायर पी की वैल्यू अपने पास ये दो वैल्यूज आ गई। तो यहाँ से अपने पास दो इक्वेशन बनेगी, जो मैं दो इक्वेशन बनेगी वो लिख देता हूँ, x square minus two x plus two sine square p is equal to zero and x square minus x plus sine square p is equal to zero.
अब यहाँ से रियल आनी चाहिए x की वैल्यू, क्योंकि वो एक प्रॉब्लम में बोल रखा है इसके सारे रूट रियल होने चाहिए, तो इसका डिस्क्रिमिनेंट डी वन बोल देता हूँ वो भी ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए, इसका डी टू बोल देता हूँ वो भी greater than equal to zero होना चाहिए। तो डिस्क्रिमिनेंट देखोगे तो b square minus of four a c ये greater than equal to zero होना चाहिए and b square minus of four a c ये greater than equal to zero होना चाहिए। तो यहाँ से तो अपने पास आया जो साइन स्क्वायर पी है वो लेस देन हाफ आना चाहिए, और यहाँ से आया जो ये है वो less than one by four होना चाहिए। तो यहाँ पे दो चीज़ें आई अपने पास, तो ये दोनों ट्रू होने चाहिए, दोनों ही ट्रू होने चाहिए क्योंकि सारे रूट रियल है। तो यहाँ से अपने पता चल गया दोनों का इंटरसेक्शन ले लेंगे तो ये चीज़ होनी चाहिए। और इसके लिए जो पी है वो n pi minus pi by six से n pi plus pi by six के बीच में लाई करना चाहिए, जहाँ एन एक इंटीजर है इन वैल्यूज के लिए। तो यहाँ पे अपन चेक करें तो अपना कौन कौन सा ऑप्शन ट्रू है जो इस कंडीशन को सेटिस्फाई करेगा। तो ए ऑप्शन अपन को दिख रहा है ट्रू है, सी ऑप्शन अपन को ट्रू दिख रहा है, एंड यहाँ पर ये वाला ऑप्शन ट्रू दिख रहा है। तो जो ए सी डी है वो इसका आंसर हो जाएगा। तो इस तरीके से इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो यहाँ पे अपने पास थर्ड प्रॉब्लम क्या दे रखी है, इफ ये x y z positive real number दे रखे हैं जो सेटिस्फाई कर रहे हैं इस इक्वेशन को, तो अपन को इस value value of this expression can not be. तो सबसे पहले तो इसकी वैल्यू निकालनी पड़ेगी। तो सबसे पहले यहाँ पे अगर मैं x is equal to tan a put कर दूँ and two y is equal to अगर मैं टेन बी पुट कर दूँ and three z is equal to tan c put कर दूँ, तो बेसिकली क्या बन रहा है, tan a tan b plus tan b tan c plus tan c tan a is equal to one बन रहा है। तो यहाँ पर मतलब ये कब होता है जब a plus b plus c की वैल्यू पाई बाई टू हो, इन तीनों का sum a b c belongs to zero to pi by two. Triangle में तुमने पढ़ा होगा ना ये, तो मतलब ट्रायंगल मतलब जब ट्रायंगल की प्रॉपर्टीज पढ़ रहे होगे या मतलब ट्रिग्नोमेट्री में भी जब a plus b plus c pi पढ़ा होगा, तो अगर ये वाली चीज यहाँ पे हो रही है तो इसका मतलब क्या हो गया, यहाँ पर जो a plus b plus c है वो पाई बाई टू है। Pi by two pi by two ही क्यों होगा, थ्री पाई बाई टू वगैरह क्यों नहीं हो सकता, क्योंकि यहाँ पर पॉजिटिव रियल नंबर दे रखा है और अपन angle zero to pi by two के बीच में ले रहा है, तो इसका जो समेशन है थ्री पाई बाई टू वगैरह नहीं आने वाला। तो यहाँ पर अपने पास ये चीज़ आ गई। अब उसके बाद अगर तुम इस एक्सप्रेशन को टेन के फॉर्म में लिखने की कोशिश करोगे तो बेसिकली ये जो एक्सप्रेशन तुम्हारे पास बनेगी वो टेन ए, और इधर अगर मैं ए लिख रहा हूँ इसको तो यहाँ पे sec b sec c and divided by sec of a आएगा, इस टाइप की चीज़ बनेगी। और इसको अगर तुम सिंप्लीफाई करोगे तो ये इस टाइप का चीज़ बनेगा, sine A cos B cos C type का। और इसको भी अगर तुम इस फॉर्म में लिखोगे, यहाँ पर इसको मैं इसका यूज़ कर रहा हूँ, ए की जगह मैं इसमें से लिखूंगा तो इसको cos of b plus c लिख सकता हूँ, और फिर डिवाइड में कॉस बी कॉस सी आएगा। और उसके बाद इसको अगर तुम सिंप्लीफाई करोगे तो ये one minus tan B tan C बनेगा। और अभी तुमने देखा इस टाइप की क्वांटिटी का सम कितना होगा, ये समेशन ऑफ वन तो थ्री हो जाएगा एंड थ्री माइनस ये वन करोगे ये वाला तो इसकी वैल्यू टू आएगी, तो टू इसकी वैल्यू आ रही है। तो ये तो आ गया can not be, can not be में अपना A B and D answer हो जाएंगे। तो इस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। तो होप तुम्हें अच्छा लगा होगा, अच्छा लगा तो लाइक करो, सब्सक्राइब करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।